आई फ्रेंड्स, वेलकम टू जार्कन एजुकेशन हब मैं हूर देश और आज है 9 अपरेल, 9 अपरेल से जार्कन के जितने भी इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स बनेंगी, उन्हें हम लोग देखने वाले हैं और जार्कन के करेंट अफेर्स को हम लोग बहुत ही डिटियल मे कबर करेंगे, तो चलिए क्लाश को शुरू कड़ते हैं और देखते हैं जार्कन के इनपोर्टेंट करेंट अफेर्स को, इस क्लास का पीडियेफ आपको अमरे टेलीग्राम चैनल में जाएगा तो टेलीग्राम चैनल को उप्लुक जरूर जोएंड कर ले, टेलीग्राम चै दिस्क्रिप्सियमें में जाएगा आप वहांस जाएके टेलीग्राम चैनल को जोइन कर सकते हैं तो टेलीग्रम चैनल को आप लोग मस्ट जोइन कर लेगे इस क्लास को आप लोग लाश्ट तक देखे और लास्ट में आपको एक कुश्चिन भी पूझा जाता है जिसका आप लास्ट में में जाकन के कुछ प्रिवीएश डेज़ के इन्पॉर्टैंट करेंट अफेर्स का अभी रिविजन करते हैं तो इस क्लास को प्लास तक जरूड देखे चलिए चलते हैं हमलोग अपने पहले कुश्चिन की और देखते हैं आज का मारा पहला कुश्यन आज का मा जाकन में बैक टू इस्कूल केमपेंड की शुबात की गी है यानि ऑप्शन एस का मिल्कूल से यांसर जाएगा चली जानते इसके बार में तो हाली में जाकन में पांच अपरेल से इसकूल के बच्चों को पढ़ाई के परती जागरुक करने के लिए और इसकूल जाने की पांच से अठरा वर्स के बच्चों को इसकूल जानने के परती अभियान चलाए जाएगा तो बैक टू इसकूल केमपेंड इसकी शुबात जाकन में कब से की गई है तो पांच अपरेल से इसकी शुबात की गई है इसके तहत राज्य के वैसे बच्चे जो सिच्छा से वन तो पंदरा नॉवेंबर 2000 में जाकन का निर्मान किया गया था तो पंदरा नॉवेंबर को भगवान बिर्शा मुंडा की जैन्ति मनाई जाती है इसलिए पंदरा नॉवेंबर को जाकन का निर्मान किया गया था यानि जिस समय जाकन का निर्मान किया था उस समय जाकन में आ अब इनका निर्मान कब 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 करें तो जामतोडा की बात करी इसका निर्मान 27 해्जाथ में क्या है और रामगर्ण 2007 में क्या गया है और रामगर जाकन का सबसे नविंतम जिला है यानि रामगर जिले का निर्मान जाकन में सबसे बाद में क्या गया है तराइकेला खर्षवा की बात करें तो इसका निर्मान 2001 में क्या गया है खूटी की बात करें तो खूटी का निर्मान 2007 में क्या गया है और स इतने पतिसत भूमी को अलग करके जाकन का निर्मान क्या गया है तो बिहार के लगबग 46%, 45.80% यानि 45.80% भूमी को अलग करके जाकन का निर्मान क्या गया है तो ये कोश्चिन कई बार पूछा गया है इसे आपनों गैदर के बिहार के 45.80% भूमी को अलग करके जाकन का निर इसके अंतरगत जाकन का सबसे चोटा प्रमंडल है इसके अंतरगत सबसे झोटा प्रमंडल है इसके अंत्रगत जाकन की 3 तो दौनों को यह आप लोग याद रखें जाकन में अनुमंडल यानि सब्डि़िजन बाकरें जाकन में वरतमान में 45 सब्डिविजन यानि XL अनुमंडल भी आप लोग याद रखे तो चलिए चलते हैं लोग अपने अगले कुश्चिन की और देखते हैं अगला कुश्चिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को जरूर प्रेश कर दे थाकि यह आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नूटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को भी एक लाइक जरूर करते तो चलिए देखते हैं हमारा अगला कुश्चिन है हाली में जाकन के किस सिच्छन सहस्तान को QS रैंकिंग में सब्विश्वा इस्तान मिला है तो इसका सही अंसर क्योगा इसका सही अंसरो का ओप्शन B, IIT, ISM, QS रैंकिंग की बात करें तो QS रैंकिंग में धर्बाद इस्तित, IIT, ISM को 26 वा इस्तान मिला है पूरे विश्व में और भारत की बात करें तो भारत में इसे दूसरा इस्तान मिला है और जाकन का के वल एक ही ऐस सह संस्तान है जो QS इसका सही अंसरो जगा, IIT, ISM, चली जानते हैं इसके बारे में, तो हाली में 20 से अधरें, QS रैंकिंग में टॉप 100 में भारत के 6 संस्तानों को शामिल क्या गया है, भारत में प्रथम इस्तान पर श्रमिता इस्ट्यूट अप मेडिकल साइंस है, जो 20 में 18 वरी इस्तान पर भारत के दूसरे इस्तान पर जाकन के धनबाद इस्तित, IIT, ISM में जगा बनाई है, जो पूरे 20 में 26 वे इस्तान पर रहा है, जाकन से केवल एक मात रहसा संस्तान है, जिसे इस रैंकिंग में शामिल क्या गया है, IIT, ISM की बात करें, तो IIT, ISM कहां पर है, ये धनबाद में इस्तित है, और QS World University रैंकिंग में इसे 26 वे इस्तान मिला है, और भारत की बाद करें, तो भारत में इसे दूसरा इस्तान मिला है, आप यहें पर देख सकते हैं, IIT, बंबे को 117 वे इस्तान मिला है, इसी तरह, IIT, बैंगलोरू को 116 वे इस्तान मिला है, IIT, मदरास को 217 व इस्तान मिला है, यानि Global रैंकिंग की बाद करें, तो इसे 26 वे इस्तान मिला है, IIT, ISM, तो यह है IIT, ISM, यह कहां पर है, तो यह दनबाद मिस्तित है, और इसके फुल्परम की बाद करें, तो Indian Institute of Technology और Indian School of Mines इसका फुल्परम है, इसे कब इस्टेबलाइज किया गयता, तो IIT के नाम से जाना जाता है, और जहाकन का यह एकमातर IIT College है, जो दनबाद मिस्तित है, तो इसे IIT का दरज़ा कब दिया गया है, वर्स 2016 में, इसे IIT का दरज़ा दिया गया है, तो इसे आप लोग याद रखके, यह कहां पर इस्तित है, तो यह दनबाद मिस्तित है, यह के बात करें तो धन्बाद का फॉर्मिशन कब गय था धन्बाद का फॉर्मिशन 1956 में से जाना जरता है तो यह एक पैंगोल के साथ शेर करता है यानि एक राजजी के साथ सेर करता है वेस्ट पैंगोल जारकन के दस जीलों के साथ अपनी बाउंटरी को सेर करता है धनबाद के वाद करें तो धनबाद जारकन के तीन जीलों के साथ अपनी बाउंटरी को सेर करता है बोकारो गिरीडी और जाम ऀ्टर के दनबाद के टोटल एरिया की बाद करें तो 2075 km2 का धनबाद का टोटल एरिया है धनबाद कौनसे डिवीजिन के अंतर घरप आता है और 119 अगर आधन फीकी बात करें तो गlles सेस्यों के मामले में पूरे जाखन भी सबसे कम है और घनबाद का पूरे जहाकन में सबसे अधीक है अगर में लोग पूपूलेशन की बात करें तो पूपूलेशन में ये धनबाद दूसरे इस्तान पर आता है सबसे अधिक पूपूलेशन रांची में पाई आती है और उसके बाद दूसरे नंबर पर धनबाद आता है अगर में लोग धनब सब्सक्राइबंगद के नांज से जांते हैं तो दोटल 10 ब्लोक है और 12 गाउन है और यह दनबाद के दस ब्लोक है आप इनहीं चाहिए डनforme सबसे 99 ब्लोक की बात करे तो 21 जाषिक ब्लोक थन्बाद का सबसे 9 ब्लोक है इसे भी आपलों भ्याद रखिंग हाली में वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया क्या है तो वर्ल्ड हेल्थ डे की बात करें यह कब मनाया क्या है तो इसका स्यांस रोगा साथ अप्रेल साथ अपरेल को World Health Day मनाया गया है यानि 246 मनाया गया इसे आप लोग याद रखें ओप्षंख कभी क्यों, सेच साइ का यदैए तो हाली म rockets तो हाली में साथ अपरेल को 200 स्वासत दिवस मनाया गया है, हर साल साथ अपरेल को 200 श्वासत दिवस मना जाता है इस बार की थीम क्या है तो Our Planet, Our Health इस बार की थीम है यानि वर्स 2022 की थीम है 7 अपरेल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाय जाए तो इसे आप लोग ज़रुरी याद रखे हर साथ अपरेल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाय जाता है उमारा अगला फुशिन है जहाकन रोयव विश्व विद दाले का दिछान समारो कब मनाये जाएगा चली जानते इसके बादे में राची इस्तित जाकन रोई बिश्विदाले का तीसरा दिच्छान समारों का आउजन 11 अपरेल को किया जाएगा इसकी अज़िचा धाकन रजजिपाल रमेश बेश के द्वारा किया जाएगा तो इसकी अज़िचता किसकी द्वारा किया जाएगा इसमें 29 टॉपरों को शोन पदक्सि सम्मानित किया जाएगा जाकन रोई बिश्विद्याले का दिच्छान समरों 11 अपरेल को मनाए जाएगा और ये जाकन रोई बिश्विद्याले ये राची मी सितेव इसे कब इस्टेबलाईज किया गयता अब आप लोगों के लिए एक कोश्चन है अब तर जाकन के जितने भी युनिवेस्टी का दिच्छान समरों का आइदिन क्या गया है तो आप लोग कमेंड करके आंसर दे कौन-कौन से युनिवेस्टी का दिच्छान समरों मनाए जाएगा है यानि युनिविस्टी का नाम लिखे और डेट भी लिखे कब उनका दिच्छान समारो मनाये क्या है चलिए इसके बारे में आगे देखते हैं अब ये कहां पीच्थीत है तो ये रांची मीच्थीत है बात करेंगे रांची की तो रांची का फॉर्मिशन कब क्या गया था 1899 यानि आठाशो हिन्जानों में रांची का फॉर्मिशन क्या गया था रांची में टोटल हम लोग ब्लॉक की बात करें तो रांची में टोटल अठाव लोग है तो राची जारकन की राजधानी है और जारकन की उप्राधानी है दुमका ये आप देख रहे है मैप में राची और ये है मैप में दुमका राची को जारकन की सिमिला का जाता है और जहर्णों का सहर भी राची को कहा जाता है राची में कई जहर्णें उने कारण राची को जहर्णों का शहर यानि City of all कहा जाता है राची तो राची में दो सब्डिविजन है और राची साउच और नागपुर डिविजन के अंदर गता है राची का एरिया की बार करें तो 5,097 किलोमेटर E-square का राची का एरिया है और 899 में इसका formation क्या गया था राची तो राची साउच और नागपुर डिविजन के अंदर गता है और साउच और नागपुर डिविजन का headquarter राची में इसी थे ये कुछ राची के major languages है जो बोली जाती है और 572 राची का population density है इसे आप लोग याद रखे राची में टोटल 8 ब्लोग है और राची में दो सब डिविजन है राची और बुंदू राची के दो सब डिविजन है इसे भी आप लोग याद रखे और ये है राची के टोटल 8 ब्लोग इनके position को भी आप लोग याद रखे हाली में ADB ने यानी ACN Development Bank ने विरीद वर्स यानी financial year 2022-2023 में भारत की GDP को कितने % रहने का आनुमन लगाया है तो इसका सही आंसर क्या होगा इसका सही आंसर होगा option D 7.5% ADB यानी ACN Development Bank ने financial year 2022-2023 में भारत की GDP को 7.5% रहने का आनुमन लगाया है यानी option D इसका विल्कुल C यान सुचाएगा हाली में ACN Development Bank ये कहाँ पिस्तित है तो ये फिलिपिन्स में इस्तित है इसने financial year 2022-2023 में भारत की GDP को 7.5% रहने का आनुमन लगा GDP की बात करें तो GDP का full firm अपलोगे रखे gross domestic product GDP का full firm है ACN Development Bank की बात करें तो इसने भी भारत की GDP को 7.5% रहने का अनुमन लगाया है इसे कब इसे और गया में स्टेबलाईज गयता तो इसे 9ificar 1966 umbrella 1966 में स्टेबलाईज गया गयता इसके वी वरतमान में प्रैसलिंट कोरने तो मसाच्ब एसके वी वरतमान में चेर्मेंन है और इसके headquarters की बात करें तो मनिला में यानिफिलिपिंस में इसका हैड़कोर्टर इस्तित है आपसे पिछले वीडियो में एक क्वेश्चिन पुछ आगे था हाली में किस राज्य की टीम बारवी जुनियर राष्टी महिला ओकी चेंपिन सिप में बीजिता बनी है तो इसका सेयांस रोगा हर्याना हर्याना की टीम इसमें बीजिता परी है हर्याना की टीम को शुवन पदक पिलाये और जाकन की टीम को इसमें रज़त पदक यानि सिल्बर मेडल प्राप्त वाये आज के लिए आपका कुश्यन है हाली में जाकन की फूटबल खिलाडी अस्टम उराओं के नाम से जाकन के कीस जिले में फूटबल गिरावन क किया जाएगा तो जो भी इसका सही अंसर होगा आप लोग कमेंट करके आंसर दे और उसके बारे में डीटेल मिले किए जाकन की कुश इंपोर्टेंट करेंट अफेश का आम लोग रिविजन करते हैं इसमें हमार पहला कुश्यन है हाली में जाकन के कितने खिलाड़यों का सीमर भ़त्य है मईला पहीटी में किया जाएंसर प्राश्टियल मात्रे भाश्या दिवसा की बात करें यह 21 फरवरी को मनाये गया है यानि option A का भिलकुल C यांस हो जाएगा हाली में राची इस्तित, RL-SY College में कितने पूस्चोकों का लोगारपन किया गया है तो इसका सही अंसर क्या होगा? इसका सही अंसर होगा option B 5 पूस्चोकों का लोगारपन किया गया है तो इसका सही अंसर क्या होगा? इसका सही अंसर का option D राची राची में इस्तित है इकलेव्य तिरंदाजी केंद्रे इसके अभी 12 खेलड़यों का चेन और इंडिया विश्व इद्धाले तिरंदाजी परतियोगीता के लिए किया गया है यानि ऑप्सिन डीस का विल्कुल से यांसर जाएगा चलिए आज के लिए हम लोग इतना ही रखत